नेक्स्ट टॉपिक हमारा है where are the A T P and N A D P used. जो आपके ए टी पी और N A D P H two बनते हैं लाइट रिएक्शन में, वो आपके कहाँ यूज होते हैं। लाइक आपने पीछे पढ़ा था कि भाई आपकी जो फोटोसिंथेसिस की लाइट रिएक्शन होती है, लाइट रिएक्शन यानी कि जिसमें लाइट का यूज होता था डायरेक्टली, यानी जहाँ आपकी लाइट एनर्जी को कन्वर्ट किया जाता है केमिकल एनर्जी में, ए टी पी में, और N A D P H यानी कि रिड्यूसिंग पावर बनाया जाता है, क्योंकि इसके एन ए डी पी के पास जो हाइड्रोजन है ये रिडक्शन के काम में आएगा। अब कार्बन डाइऑक्साइड का जो रिडक्शन करना है हमें उसमें काम आएगा। तो ये दो चीज़ें हमें लाइट रिएक्शन से मिलती हैं। अब आप आगे जो पढ़ोगे वो ये पढ़ोगे कि भाई किस जगह पर कैसे कैसे आपका ए टी पी और N A D P H जो है वो यूज़ होता है। तो यानी कि ये जो रिएक्शन आगे वाली है यहाँ के बाद सब कुछ जो है वो आपका डार्क रिएक्शन वाला पार्ट है। डार्क रिएक्शन यानी कि जिसमें लाइट का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं है, इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है, उसे हम डार्क रिएक्शन कहते हैं। एक साइंटिस्ट हैं कैल्विन, उनके नाम पर इसे हम CALVIN CYCLE भी कहते हैं। तो एक बार देखते हैं यहाँ पर क्या क्या बताया है। यहाँ बताया कि we learn that the product of light reaction are A T P, N A D P H and O two. Of these, O two diffuse to the chloroplast, uh, while A T P and N A D P H are used to the drive the process leading to the synthesis of food. यानी कि जो आपका O two है वो तो एटमॉस्फेयर में चली जाती है, A T P और N A D P H बचते हैं जो कि आपका स्ट्रोमा में बायोसिंथेटिक फेज यानी जिस फेज में फूड की फॉर्मेशन होती है वो जहाँ चल रही होती है वहाँ पर आपका ये A T P और N A D P H use में आएगा। And this process doesn't directly depend on the presence of light but is dependent on the product of the light reaction. यानी ये प्रोसेस जो है आपका लाइट पर डायरेक्ट डिपेंड नहीं करता, पर लाइट रिएक्शन की जो प्रोडक्ट होती है उन पर डिपेंड करता है। तो आप ये बात समझ लेना कि ये रात को चलती होगी डार्क रिएक्शन, रात को नहीं चलती है, दिन में ही चलती है। यहाँ तक कि शाम को जब आपका थोड़ा सा लाइट ख़त्म हो जाता है तो जब आपका स्टोर्ड ए टी पी होता है, स्टोर हुआ रहता है थोड़ा सा, उससे थोड़ी देर के लिए और डार्क रिएक्शन चल जाती है। And beside C O two and H two O, you may wonder how this could be verified. It is simple. Immediately after light become unavailable, the biosynthetic process continue for some time. इन्होंने लिखा कि भाई अगर आपका जो है लाइट चली जाती है शाम को, मतलब सनलाइट ख़त्म हो जाती है, तो उसके बाद थोड़ी देर बाद तक भी आपका प्रोसेस जो है ये रन करता है क्योंकि कुछ ए टी पी और N A D P H store रहते हैं। If then light is made available the synthesis start again. अगर आप सिंथेटिक लाइट दें, अगर आप सिंथेटिक लाइट प्रोवाइड कराएंगे तो भैया आपकी लाइट रिएक्शन जो है वो कंटिन्यू हो जाएगी। तो आप ये समझ लेना, आपसे इससे सवाल पूछते हैं कि we provide electricity light, अगर हम जो है वो कोई बल्ब जलाएं या फिर कोई ऐसी लाइट दें जो कि आर्टिफिशियल हो, आपसे पूछेंगे क्या उसमें PHOTOSYNTHESIS होती है, तो आप बताएं कि यस उसमें PHOTOSYNTHESIS हो सकती है। Can we hence say that calling the biosynthetic phase as the dark reaction is a misnomer? Misnomer का मतलब है कि जो एक्चुअल में उसके लिए नाम नहीं फिट होता उसको बत, उसको वो नाम दे रखा है जो उसके लिए नहीं है। Discuss the among us yourself, yes it is a misnomer, पर कोई बात नहीं, ये थोड़ा सा तो सही है ही। डार्क रिएक्शन मतलब डार्क लाइट का यूज नहीं है। Let us now see how the A T P and N A D P H are used in the biosynthetic phase. We saw earlier that C O two is combined with H two O to produce C H two O और होल N, यानी कि ये आपका कार्बन कार्बोहाइड्रेट है। तो ये कह रहे हैं कि भाई आपने पीछे रिएक्शन में देखा था कैसे आप कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को यूज करके फूड का फॉर्मेशन करते हैं। And it was the it was of the interest to scientist to find out how this reaction proceed. Scientist जानना चाहते थे कि भाई कैसे ये रिएक्शन होती है। यानी क्लियरली मैं आपको बताऊं तो ये साइंटिस्ट जानना चाहते थे कि जो आपका कार्बन है, इस कार्बन का पाथ क्या है, इस कार्बन का क्या पाथ है। पाथ मतलब होता है, देखो एटमॉस्फेयर का कार्बन है, कार्बन जा करके आपका कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज का कार्बन बन जा रहा है, एटमॉस्फेयर का कार्बन ग्लूकोज के कार्बन में कन्वर्ट हो जा रहा है। तो आपको ये जानना है यहाँ पर कि कार्बन किस किस पॉइंट से होता हुआ जाता है, लाइक मतलब पहले क्या बनता है, फिर क्या बनता है, फिर क्या बनता है, ऐसे। तो ये कार्बन का पाथ जो है वो जानना चाहते थे साइंटिस्ट। तो उसके लिए उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था एक, तो वो एक्सपेरिमेंट आपका मेलविन कैल्विन ने किया था, जिससे कि उन्होंने कार्बन का पाथ पता लगाया था। यहाँ यहाँ लिखा है कि it was of interest to scientist to find out the reaction proceeded or rather what was the first product formed when C O two is taken into a reaction or fixed. Just after World War Two, among the several effort to put radioisotope to beneficial use, the work of Melvin Calvin is exemplary. The use of radioactive C fourteen, मतलब उन्होंने जो एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड था, तो जो जो इन्होंने PHOTOSYNTHESIS में कार्बन डाइऑक्साइड यूज किया था, उसका जो कार्बन था वो इन्होंने रेडियो एक्टिव कर दिया। रेडियो एक्टिव कार्बन अब जहाँ भी पहुँचेगा वो आपको क्या प्रोवाइड कराएगा, मतलब रेडियो एक्टिव कार्बन जो है जहाँ भी पहुँचेगा वो आपका अपनी प्रेजेंस दर्ज कराएगा कि भाई मैं यहाँ पहुँचा हुआ हूँ, ठीक है ना। तो इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने रेडियो रेडियो एक्टिव कार्बन के आइसोटोप का यूज किया और एल्गल एल्गी की फोटोसिंथेसिस में उसको यूज किया, जिससे इन्होंने बताया कि भाई जब कार्बन आपका एटमॉस्फेरिक कार्बन जो है वो आकर के फिक्स होता है, मतलब एटमॉस्फेरिक कार्बन जब आपका आकर के फिक्स होता है तो फिक्स होने के बाद क्या होता है, वो पहला जो स्टेबल प्रोडक्ट बनता है, पहला प्रोडक्ट जो बनता है वो तीन कार्बन का ऑर्गेनिक एसिड होता है कोई। तो ये इन्होंने पता लगाया था कि भाई जो मतलब जब कार्बन घुसता है चेन में तो पहला प्रोडक्ट जो बनता है वो कोई तीन कार्बन का ऑर्गेनिक एसिड होता है। He also contributed to working out the complete biosynthetic pathway. उन्होंने फिर सारा बता दिया, मतलब इसके बाद ये, इसके बाद ये, सारे बीच में जो स्टेजेस आती हैं, जो जो कंपाउंड बनते हैं उनके बारे में बता दिया कि इसके बाद ये बनता है, वो बनता है। Hence it was called the Calvin cycle after him. The first product identified was three phosphoglyceric acid. तो भाई आपसे ये पूछा जाता है कि भाई आप CALVIN CYCLE को सी थ्री साइकिल क्यों कहते हैं, तो आपका आंसर होता है कि भाई CALVIN CYCLE में कार्बन फिक्सेशन के बाद पहली स्टेबल प्रोडक्ट जो है वो तीन कार्बन की होती है, थ्री कार्बन की फॉस्फोग्लिसरिक एसिड होती है, इसलिए हम CALVIN CYCLE को सी थ्री साइकिल भी कहते हैं, ठीक है ना। तो आगे देखते हैं किस तरह से आपका थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बनता है, कैसे ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है, ये आपको आगे पढ़ाया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फिर कैसे कैसे प्रोसेस होता है, एक एक स्टेप करके आपको समझाता हूँ, ठीक है। चलिए तो पहले थोड़ी सी थ्योरी और दी है। लिखा है कि scientist also try to know whether all plant have P G as the first product of C O two fixation. मतलब साइंटिस्ट जो है वो ये जानना चाहते थे कि सारे प्लांट जितने होते हैं क्या वो सारे के सारे प्लांट पहली प्रोडक्ट जो बनाते हैं कार्बन फिक्सेशन के बाद वो आपकी तीन कार्बन की ही होती है, that is of three carbon, यही जानना चाहते थे, ठीक है ना। और whether any other product was formed in other plant, यानी कुछ और प्लांट ऐसे भी होते हैं क्या जिनमें कोई दूसरी आपकी जो है प्रोडक्ट बनती हो भाई पहले कार्बन के फिक्सेशन के बाद जब एटमॉस्फेरिक कार्बन आकर के फिक्स होता है, तो ये जानना चाहते थे कि भाई ऐसा तो नहीं है कि कोई दूसरी प्रोडक्ट जो आपकी चार ही कार्बन की हो वो बनती, मतलब तीन कार्बन के अलावा कुछ और हो वो बनती हो। तो रैत ओ तो लिखा experiment conducted over a wide range of plant led to the discovery of another group of plants where the first stable product of C O two fixation was again an organic acid, but one which had four carbon atom in it. This acid was identified to be oxaloacetic acid. यानी कि इन्होंने कहा कि भाई कोई और प्लांट इनको मिले जिन प्लांट में पहली स्टेबल प्रोडक्ट फिक्सेशन के बाद चार कार्बन की थी, जिन प्लांट में पहली स्टेबल प्रोडक्ट फिक्सेशन के बाद फोर कार्बन की थी, चार कार्बन की थी, ठीक है ना बात। तो वो प्लांट के अंदर आपकी जो साइकिल बताई गई वो सी फोर साइकिल या सी फोर पाथवे उसको कहा गया। और इस प्रोडक्ट का नाम भी याद रखेंगे, जैसे आपके पीछे तो आपका फॉस्फोग्लिसरिक एसिड था, अभी क्या है आपका oxaloacetic acid, that is of four carbon. And since the C O two assimilation during photosynthesis was said to be of two main type, those plant in which the first product of C O two fixation is a C three acid, the C three pathway, and those in which the first product was of C four oxaloacetic acid and the C four pathway. These two group of plants showed other associated characteristics that we will discuss later. तो दोनों को आप अभी क्या है कि आप सी थ्री को भी पढ़ोगे और अभी आप क्या है सी फोर को भी पढ़ोगे। सी थ्री और सी फोर मतलब दोनों को आप जानोगे कि कैसे कैसे कार्बन कौन कौन सा कहाँ से आता है, कैसे कैसे कहाँ फिक्स होता है, ठीक है ना। तो चलिए पहले मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ, फिर आप जो है आगे जाके बुक में देखेंगे क्या क्या हुआ है, ठीक है। देखो ऐसा होता है कि जो आपकी लीफ है, मीजोफिल सेल, जो आपकी लीफ की मीजोफिल सेल होती हैं, नॉर्मल प्लांट्स की हम बात कर रहे हैं, सी थ्री वाले प्लांट की बात कर रहे हैं जिनमें सी थ्री साइकिल चलता है उनकी बात कर रहे हैं। तो उनमें क्या होता है, जो लीफ की आपकी मीजोफिल सेल होती है, मीजोफिल सेल के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट होता है आपका, उसके स्ट्रोमा में आपकी ये कार्बन साइकिल चलती है। उसी क्लोरोप्लास्ट के जो ग्रैनम वाला पार्ट होता है, उस ग्रैनम में आपकी चलती है लाइट रिएक्शन, और स्ट्रोमा वाले पार्ट में चलती है डार्क रिएक्शन, यानी CALVIN CYCLE, यानी सी थ्री पाथवे। तो होता ये है कि वहां पर आप ऐसे समझिए, क्लोरोप्लास्ट में आपका जो स्ट्रोमा वाले पार्ट में आपका जो पांच कार्बन का राइबुलोज वन फाइव बाइफॉस्फेट होता है, यहाँ से आपका ये साइकिल शुरू होती है, CALVIN CYCLE जो हम बात कर रहे थे वो यहाँ से शुरू हो। पांच कार्बन का आपका राइबुलोज वन फाइव बाइफॉस्फेट, इसका यहाँ पर कार्बोक्सिलेशन होगा। कार्बोक्सिलेशन में एटमॉस्फेरिक सी ओ टू यहाँ पर ऐड होती है और एंजाइम भाग लेता है रुबिस्को। रुबिस्को एक ऐसा एंजाइम है जो कि दो तरह की एक्टिविटी रखता है, एक कार्बोक्सिलेज एक्टिविटी, दूसरी ऑक्सीजनेज एक्टिविटी। यानी अगर मान लो यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड से ज़्यादा ऑक्सीजन होती तो फिर रुबिस्को यहाँ पर ऑक्सीजन को ऐड कर देता। तो ये एक्टिविटीज़ की बाद में देखेंगे। अभी आप समझो कि भाई रुबिस्को एंजाइम ने, जो कि दुनिया की सबसे ज़्यादा मात्रा में पाए जाने वाली प्रोटीन है खुद में, वो क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स कर देता है इस पांच कार्बन के कंपाउंड के साथ। ये पांच कार्बन का कंपाउंड एक शुगर है, जैसे कि डी एन ए में राइबोज शुगर होती है वो पांच कार्बन की होती है, इसी तरह राइबुलोज भी फाइव कार्बन की शुगर है। पांच कार्बन तो शुगर के हो जाते हैं, छठा कार्बन बाहर से आया मान लो, तो यहाँ छः कार्बन हो जाते हैं। तो हमारे पास दो मॉलिक्यूल, टू मॉलिक्यूल, छः, two molecule three phospho glyceric acid के बनते हैं, ठीक है ना। ये तो हमने पहले कहा था भाई कि आपका जिस साइकिल में पहली स्टेबल प्रोडक्ट तीन कार्बन की होती है वो आपकी सी थ्री साइकिल कहलाती है। ये आपकी क्या कहलाएगी, सी थ्री साइकिल। क्यों? क्योंकि यहाँ पहला स्टेबल प्रोडक्ट आपका तीन कार्बन का फॉस्फोग्लिसरिक एसिड है। इसके बाद क्या होता है, इसका यहाँ पर फॉस्फोरिलेशन होता है। फॉस्फोरिलेशन होने में क्या होगा, आपका ए टी पी लगेंगे, दो मॉलिक्यूल इसके हैं तो दो ही मॉलिक्यूल ए टी पी के लगेंगे और ये अपनी फॉस्फेट यहाँ दे देंगे। फॉस्फेट आ जा कर के इस मॉलिक्यूल के फर्स्ट कार्बन से अटैच हो जाएगी मान लो, तो ये बन जाएगा one three bi phospho glyceric acid, one three bi phospho glyceric acid ये बन जाएगा। इसके बाद क्या होगा कि ये one three bi phosphoglyceric acid का रिडक्शन होगा। रिडक्शन इसका तीसरा स्टेप, मेन स्टेप है, रिडक्शन होगा। रिडक्शन के लिए हमने बताया था लाइट रिएक्शन में हमने क्या बनाए थे, N A D P H two बनाए थे, ये N A D P H two बनाए थे। तो N A D P H two यहाँ पर लगेगा और अपनी हाइड्रोजन देगा और इसको रिड्यूस कर देगा। ये एसिड आपका जब रिड्यूस होता है ना, तो रिड्यूस होकर के एसिड आपका एल्डिहाइड बनाता है। तो यहाँ पर आपका थ्री फोस्फो ग्लिसरल्डिहाइड बनेगा, थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड बनेगा, ठीक है ना। अब देख रहे हो थ्री फॉस्फो है ये, माने एक फॉस्फेट रहेगी बस, तीसरे कार्बन पर फॉस्फेट है, पहले कार्बन की फॉस्फेट गायब होगी, तो वो फॉस्फेट आपके यहाँ रिलीज हो जाती है H three P O four की फॉर्म में, यानी ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड इनऑर्गेनिक फॉस्फेट की फॉर्म में वो फॉस्फेट आपकी यहाँ पर रिलीज हो जाती है, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या है, दो मॉलिक्यूल यानी टू मॉलिक्यूल किसके हैं, थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड के हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आप बात समझने की कोशिश कीजिएगा कि आपको अगर एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बनाना है, अगर आपको एक कार्बोहाइड्रेट का मॉलिक्यूल बनाना है तो आप क्या करेंगे, कार्बन भी आपको छः ही फिक्स करने पड़ेंगे, क्योंकि जो साइकिल चलती है, साइकिल तो मतलब एक कंपाउंड से दूसरा, दूसरे से तीसरा बनता रहता है लगातार, और वे घूम फिर के फिर वही बनते रहते हैं कंटिन्यू मैनर में। अगर आप उसमें बाहर से छः कार्बन डालोगे तभी आप उस साइकिल के अंदर से छः कार्बन बाहर निकाल सकते हो। अगर आप उसमें छः कार्बन डालोगे तभी आप उसमें से छः कार्बन बाहर निकाल सकते हो, ठीक है ना। तो हमने क्या किया है, हम यहाँ पर एक दिखा है, हमने एक कार्बन डाला है, तो अगर सिक्स टाइम आप सिक्स कार्बन यहाँ डालोगे तो आपको छः मॉलिक्यूल ही चाहिए किसके, राइबुलोज वन फाइव बाईफॉस्फेट के, क्योंकि अगर एक एक बार एक डालोगे तो छः मॉलिक्यूल को छः, और फिर आपके छः मॉलिक्यूल ये होंगे तो आपके यहाँ पर ट्वेल्व मॉलिक्यूल बनेंगे। ए टी पी भी आपके कितने लगेंगे, ट्वेल्व लगेंगे, यहाँ पर फिर ट्वेल्व मॉलिक्यूल बनेंगे, और यहाँ आपका N A D P H two भी कितने लगेंगे, ट्वेल्व लगेंगे, ये भी कितने निकलेंगे, ट्वेल्व निकलेंगे बाहर, ठीक है। और ये भी आपके ट्वेल्व मॉलिक्यूल बन जाएंगे, तो दोबारा मॉलिक्यूल आपके थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड के मान लो बन जाते हैं। देखो एक बात ध्यान रखना, एक बार की साइकिल में एक ही बनता है, एक बार की साइकिल में एक ही बनता है, मतलब एक बार में एक ही कार्बन फिक्स होता है, ये तो हम समझाने के लिए बता रहे हैं आपको, छः कार्बन तो ठीक है। इन बारह मॉलिक्यूल में से क्योंकि थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड आपका थ्री कार्बन का होता है, तीन कार्बन का मॉलिक्यूल होता है, तो इन बारह मॉलिक्यूल में से हम क्या कर सकते हैं, टू मॉलिक्यूल यहाँ पर टू मोल इसी के ही, किसके, three P G A L, three phosphoglyceraldehyde के निकाल लेंगे बाहर for the synthesis of the carbohydrate, क्योंकि देखो इसके पास तीन कार्बन है, है ना, और ये दुनिया की सबसे छोटी शुगर है। इसका फॉर्मूला होता है फॉस्फेट अगर हटा दो तो आप C three H six O three, ठीक है ये, और अगर आप C three H six O three plus C three H six O three करते हैं तो आपका एक ग्लूकोज बन जाएगा। लाइक वो बनता कुछ और तरीका है बनने का, वो अलग बात है, लेकिन ये दो मॉलिक्यूल आपके इसमें से बाहर निकल करके ग्लूकोज का फॉर्मेशन करने में मदद करते हैं। हमारे पास बचते हैं दस मॉलिक्यूल इसके, क्योंकि दो तो यहाँ चले गए, बाकी के जो टेन मॉलिक्यूल होंगे आपके उनमें कितने कार्बन होंगे, तीन कार्बन का एक मॉलिक्यूल है, और टेन कार्बन में कितने मॉलिक्यूल होंगे, थर्टी, तो वो थर्टी मॉलिक्यूल आपके वापस जाते हैं, ठीक है। पहले तो वो कन्वर्ट होते हैं राइबुलोज फाइव फॉस्फेट, Ribulose five phosphate. फिर राइबुलोज फाइव फॉस्फेट आपका एक ए टी पी यूज करता है, मतलब एक एक मॉलिक्यूल अगर एक राइबुलोज वन फाइव बाई फॉस्फेट बनाएगा तो एक ए टी पी लगेगा। और अगर यहाँ ये कितने मॉलिक्यूल हैं, ये तो हमारे छः मॉलिक्यूल हैं, क्योंकि देखो नीचे हमारे कितने मोल बचे थे, दस मोल, दस मोल के पास तीस कार्बन थे, और यहाँ राइबुलोज शुगर हमारी पाँच कार्बन की होती है, ये फाइव कार्बन का शुगर है, तो इसके छः मोल बनेंगे ना, फाइव सिक्स थर्टी, तो थर्टी कार्बन हमारे पास यहाँ हो जाएंगे। तो घूम फिर के मतलब इसके तीस कार्बन कन्वर्ट होकर वापस से तीस कार्बन राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के बनाते हैं, जिनमें से वापस से फिर छः ए टी पी का खर्चा होता है और रीजनरेट होता है आपका राइबुलोज वन फाइव बाईफॉस्फेट, रीजनरेट होता है राइबुलोज वन फाइव बाईफॉस्फेट, ठीक है। तो छः ए टी पी यहाँ रीजनरेशन में लगते हैं। अगर मान लो आप एक साइकिल को पढ़ोगे तो एक ए टी पी रीजनरेशन में लगेगा, है ना। तो यहाँ से आपसे कैलकुलेट कर सकते हो, अगर आप एक कार्बन फिक्स कर रहे हो, अगर आप छः कार्बन फिक्स कर रहे हो तो आपके टोटल ए टी पी खर्चा हुआ एटीन ए टी पी, ठीक है, बारह N A D P H two. और अगर आप मान लो एक कार्बन की बात करते हो तो थ्री ए टी पी और two N A D P H two, ठीक है ना। तो आपसे पूछेंगे कि भाई एक कार्बन फिक्स करने में कितने ए टी पी खर्चा आता है, तो आप बताएंगे कि भाई एक कार्बन फिक्स करने में थ्री ए टी पी, दो ए टी पी तो यहाँ पर लगेंगे एक कार्बन के लिए और एक लगेगा वापस रीजनरेशन करने में, ठीक है ना। तो ये आपका जो है ये CALVIN CYCLE है। रीजनरेशन में क्या क्या होता है नहीं जानना आपको अभी। तो CALVIN CYCLE मतलब कि आपका कार्बन का फिक्सेशन सीधा सीधा कैसे कैसे आपका एटमॉस्फेरिक कार्बन कहाँ कहाँ फिक्स होता है, पहली स्टेबल प्रोडक्ट आपकी क्या बनती है और रीजनरेशन किसका होता है, ये सब आपको जानना है, ठीक है। चलते हैं तुम्हारी किताब में, वहाँ क्या लिखा है वहाँ देखते हैं। यह लिखा है कि Calvin and his co-worker then worked out the whole pathway and showed that the pathway operated in a cyclical manner. मतलब उन्होंने सब पता चला लिया कि भाई कौन सा कंपाउंड कब बनता है, किसके बाद क्या बनता है। In the R U B P were regenerated. Regenerate जो होता है वो होता है आपका राइबुलोज वन फाइव बाईफॉस्फेट, यानी रीजनरेशन जो घूम फिर के होगा वह आपका राइबुलोज वन फाइव बाईफॉस्फेट का होगा। Let us now see how the Calvin pathway operate and where the sugar is synthesized. Let us let us at the outset understand very clearly that the Calvin pathway occur in all biosynthetic plant. ये आप ध्यान से समझें, चाहे वो सी थ्री प्लांट आप पढ़ें, आगे चल के चाहे सी फोर प्लांट पढ़ें, कोई से भी पढ़ें, दोनों ही तरह के प्लांट में आपका क्या होगा, CALVIN CYCLE जरूर चलेगा, भले ही सी फोर प्लांट में पहली स्टेबल प्रोडक्ट आपकी चार कार्बन की बनती हो, पहले कार्बन फिक्सेशन होकर चार कार्बन का प्रोडक्ट बनाता हो, लेकिन वहां भी आपका CALVIN CYCLE चलता रहेगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है कि for ease of the understanding the Calvin cycle can be described under the three stages, carboxylation number one, reduction number two और रीजनरेशन नंबर थ्री। नंबर वन है carboxylation. Carboxylation is the fixation of C O two into the stable organic intermediate. Carboxylation is the most crucial step of the Calvin cycle where C O two is utilized for the carboxylation of R U B P. यानी यहाँ हमने बताया था आपको कि जो आपका are you B P है, जो राइबुलोज वन फाइव बाइफॉस्फेट है, वो आपका कार्बोक्सिलेशन होता है, उसका रूबिस्को कराता है और सी ओ टू जोड़ देता है उसके साथ। And this reaction is catalyzed by the enzyme R U B P carboxylase, which result in the formation of two molecule of three P G A. यानी यहाँ पर दो मॉलिक्यूल आपके थ्री फॉस्फो ग्लिसरिक एसिड के बनते हैं, छह कार्बन हो जाते हैं, छः पाँच, एक कार्बन बाहर से आया, पांच इसके are you B P के पास थे। Since this enzyme also has an oxygenation activity, it would be more correct to call it R U B P carboxylase oxygenase. ठीक है, तो हमने बता भी इसके बाद दोनों तरह की एक्टिविटी होती है, कार्बोक्सिलेज भी और ऑक्सीजनेज भी, यानी कि कार्बन का फिक्सेशन भी करता है और अगर कार्बन डाइऑक्साइड से ज़्यादा आपकी ऑक्सीजन होती है तो फिर ऑक्सीजन को कैरी कर लेता है। ठीक है, चलिए ये ज़रा सा छोटा सा डायग्राम NCERT ने दिया है यहाँ पर, इसमें कुछ ज़्यादा है तो है नहीं, बस यही दिया है, सीधा are you B P दिया है। इन्होंने देखा कि बाहर से एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड आती है, कार्बोक्सिलेशन होता है, तो फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बनता है, वो ग्लिसरेट एक ही बात है। फिर उन्होंने कहा रिडक्शन होता है, रिडक्शन में डायरेक्ट इन्होंने A T P N A D P H सीधा दिखा दिया और आपका ट्रायोज फॉस्फेट बना दिया। ट्रायोज फॉस्फेट की बात अगर ये कर रहे हैं तो ये आपका वही है फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, ठीक है ना। और ये कह रहे हैं कि ट्रायोज फॉस्फेट को मतलब तीन कार्बन का शुगर है ना ये, C three H six O three, तो ये कह रहे हैं कि इसमें से अगर बाहर निकाल लेगे तो आप स्टार्च सुक्रोज ग्लूकोज बना सकते हो। ठीक है, कॉमन सा दिखाती है NCERT, ज़्यादा अच्छा नहीं दिखाया आपको। तो रीजनरेशन होता है आपका, बस ए टी पी का खर्चा रीजनरेशन में होता है ऐसा बता दिया। और उसके बाद इन्होंने कहा कि भाई रीजनरेट होकर के आपका राइबुलोज वन फाइव बाई फॉस्फेट बन जाता है। ठीक है, तो ये तो सिंपल सी साइकिल है, लिखा हुआ थोड़ा ज़्यादा है, वहाँ लिखे हुए में से आपको चीज़ें मिल सकती हैं। ठीक है, चलिए यहाँ लिखा है कि रिडक्शन दूसरा स्टेप है रिडक्शन में, and these are the series of reaction that lead to the formation of glucose.
These are the series of reactions that lead to the formation of glucose, and the step involve utilization of two molecule of A T P for phosphorylation and two N A D P H for reduction. ये हमने बताया अभी आपको, दो A T P, एक मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड को अगर आप फिक्स करोगे तो दो A T P लगते हैं आपके पहले, फिर उसके बाद आपका जो है दो ही N A D P H लगते हैं, ठीक है। रीजनरेशन में एक A T P अलग से खर्च होता है, तो ये ध्यान रखना है आपको। इस तरह क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे कि भाई the step involve utilization of two A T P and for phosphorylation two N A D P H for reduction per C O two molecule fixed. The fixation of six molecule of C O two and six turn of the cycle are required for the formation of one molecule of glucose from the pathway. बिल्कुल सही बात है, छः बार आपको साइकिल चलानी पड़ेगी तब आप एक मॉलिक्यूल बना सकते हो ग्लूकोज का, क्योंकि छः कार्बन फिक्स करने पड़ेंगे। ऐसा तो नहीं होता कि एक बार में छः मॉलिक्यूल आ जाएंगे, ऐसा तो होगा ही नहीं, ठीक है ना, क्योंकि राइबुलोज बाइफॉस्फेट जो है आपका are you B P जो है वो आपका एक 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 मॉलिक्यूल होता है, तो वो छः बार मतलब छः ही बार आपको उसका कार्बोक्सिलेशन करना पड़ेगा तब जाकर के ग्लूकोज बन सकता है। नेक्स्ट है regeneration. Regeneration of the C O two acceptor molecule R U B P is the crucial if the cycle is to continue uninterrupted, ठीक है ना। ये कह रही है कि भाई regeneration of the C O two acceptor molecule R U B P is crucial. अगर आप चाहते हैं साइकिल लगातार चलती रहे तो आपको are you B P का रीजनरेशन करना पड़ेगा। And the regeneration step require one A T P for phosphorylation to form R U B P. तो भी ये बताया इन्होंने कि एक ए टी पी आपका खर्चा जो होता है वो रीजनरेशन में होता है, तो टोटल आपका ए टी पी लग जाएगा three A T P for the fixation of the one carbon molecule और दो N A D P H, ठीक है। इसी तरह अगर आपसे छः का पूछा जाएगा तो आप मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री का पूछा जाएगा तो थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे। नेक्स्ट लिखा है hence for every C O two molecule, hence for every C O two molecule entering the Calvin cycle, the molecules of A T P and two N A D P H, three molecule of A T P और दो N A D P H आपके खर्च होते हैं। And is problem to meet this difference in number of A T P and N A D P H used in the dark reaction that the cyclic phosphorylation takes place. तो ये कह रहे हैं कि भाई आपका जो क्या बोलते हैं उसे, वहाँ जो लाइट रिएक्शन में आपके बनते हैं ए टी पी और N A D P H, तो लिखा है कि it is probably to meet this difference in number A T P and N A D P H with the dark reaction. मतलब कि आप इसको ऐसे कैलकुलेट ना करें कि भाई लाइट रिएक्शन में तो इतने बनते हैं और यहाँ इतने खर्च होते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। मतलब वहाँ बनते रहते हैं, यहाँ यूज होते रहते हैं, बस इतना जाने। To make one molecule of glucose six turn cycle required, तो बिल्कुल सही बात है, छः बार साइकिल को चलना पड़ेगा अगर आप एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल बनाना चाहते हैं तो। Work out how many A T P and N A D P H molecule required to make one molecule of glucose, तो बता दिया, कोई बात नहीं, ये यहाँ लिख के भी दिया इन्होंने, अट्ठारह ए टी पी लगेंगे और बारह N A D P H two लगते हैं, ठीक है। तो ये आपका है जो CALVIN CYCLE, मतलब यहाँ तक आपका जो है Calvin cycle C three cycle के बारे में बताया, ये ख़त्म होता है यहाँ पर, ठीक है।
इसके बाद जो है आपका शुरू होगा C four pathway. C four pathway मतलब थोड़ा सा इससे अलग है, थोड़ा सा अलग इन the sense के वहाँ जो है कार्बन का, अभी ये सब ये जो सी थ्री वाले काम चल रहा था ना, ये सारा आपका जो लीफ की मीजोफिल सेल है उसके अंदर चल रहा था। मीजोफिल सेल के भी स्ट्रोमा के अंदर ये सब कार्य हो रहा था। जबकि सी फोर प्लांट में आप जाओगे तो वहाँ आपको दो तरह की सेल जो है वो इस काम में भाग लेंगी, जिनमें से कार्बन का फिक्सेशन भी दो बार होता है। मतलब एक बार, अभी तो यहाँ तो कार्बन का फिक्सेशन वन टाइम होता है, वहाँ कार्बन का फिक्सेशन सी फोर में टू टाइम्स होता है, ठीक है, दो बार होता है। और पहली प्रोडक्ट स्टेबल जो बनती है वो चार कार्बन की होती है, ठीक है, और दो ही तरह की सेल वहाँ पर भाग लेती है। यहाँ पर आपकी सी थ्री में एक ही तरह की सेल भाग लेती है जो कि आपकी है मीजोफिल सेल। तो सी फोर पाथवे को देखते हैं फिर आगे ना क्या क्या दिया है। यहाँ थोड़ा सा स्पेशल कुछ बात है, एक खास बात है। जैसे आपने ऊपर पीछे लीफ की एनाटॉमी पढ़ रखी है, आपने लीफ के बारे में हमने पढ़ा था, तो लीफ में हमने देखा था कि वहाँ लीफ की एपिडर्मिस होती है, ऐसा हमने पढ़ रखा है, एपिडर्मिस होती है, है ना। एपिडर्मिस के नीचे आपका बंडल, इस तरह मीजोफिल सेल्स होती हैं, मतलब पैलिसेड पैरेन्काइमा होता है। डाइकोट की अगर आप लीफ देख रहे हो, एक नॉर्मल लीफ, उसमें नीचे भी एपिडर्मिस होती है और यहाँ बीच में आपका वेस्कुलर बंडल वाला पार्ट होता है और यहाँ स्पॉन्जी पैरेन्काइमा होता है, ऐसा हमने देखा हुआ है, ठीक है। और ये सारी जो स्पॉन्जी पैरेन्काइमा चाहे ऊपर लंबे वाली पैलिसेड पैरेन्काइमा हो, ये सारी की सारी ही आपकी जो है मीजोफिल सेल्स हैं। और इन सारी मीजोफिल सेल्स के अंदर आपका जो है फोटोसिंथेसिस चलती है, यहाँ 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 हर जगह पे, ठीक है। इनके अंदर ये बंडल है आपका, तो वेस्कुलर बंडल है, ठीक है। इसके अंदर जाइलम फ्लोएम आपकी होंगी, वो अलग बात है। लेकिन ये सी फोर प्लांट होते हैं यार, इनमें ना स्पेशल तरह की एक एनाटॉमी होती है। स्पेशल एनाटॉमी का मतलब ये होता है कि यहाँ आपकी जो लीफ की एनाटॉमी है उसमें जो बंडल, वेस्कुलर बंडल है, ये वेस्कुलर बंडल के चारों तरफ आपकी जो बंडल शीथ सेल्स होती हैं, जो आपकी बंडल शीथ सेल होती हैं, मतलब जो बंडल को कवर करके रखती हैं, सेवरल लेयर्स होती हैं, इसकी बात ध्यान रखना। Several layers of bundle sheath cells are present here. Bundle के चारों तरफ सेल्स हैं जो ये ये वाली। और आप इनमें समझे कि इनमें से कुछ रेडिएटिंग मैनर में इस तरह से मीजोफिल सेल निकली होती हैं। जैसे कि आपको ऊपर बिल्कुल नहीं दिख रहा होगा, नॉर्मल लीफ में आपको सिंपल इस तरह से बंडल तो है ही है और बंडल शीथ सेल भी है मान लो, तो बंडल के बाहर अलग से मीजोफिल सेल्स हैं। इस तरह से अरेंजमेंट कुछ ऐसा नहीं है कि भाई अब पहले आपका बंडल शीथ सेल है और फिर उसके बाद जो है ये इस तरह से रेडिएटिंग मैनर में मीजोफिल सेल निकली हुई हो, ऐसा। And these are the mesophyll cell and these are the bundle sheath cell. तो ये एक स्पेशल तरह की एनाटॉमी है इसे आप क्रेंज एनाटॉमी कहते हैं, क्रेंज टाइप ऑफ एनाटॉमी कहलाती है ये एनाटॉमी आपकी, ठीक है। तो इसकी कुछ इसमें खास बात क्या होगी कि मान लो बाहर से आपका कार्बन डाइऑक्साइड आएगी, सी ओ टू आएगी ना, तो पहले वो मीजोफिल सेल में आएगी, ठीक है, पहले मीजोफिल सेल में आएगी। और अगर मैं आपको कहूँ कि यहाँ पर ऊपर आपको लिख के दिया था कि CALVIN CYCLE जो है वो दोनों, चाहे सी थ्री प्लांट हो चाहे सी फोर प्लांट हो, दोनों में चलेगा। CALVIN CYCLE जो हमने पीछे पढ़ी है वो सी थ्री सी फोर दोनों में चलता है। तो यहाँ होता क्या है कि एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड आएगी, पहले वो फिक्स होकर के चार कार्बन का कंपाउंड यहाँ मीजोफिल में बनाएगी, फिर वो कंपाउंड आपका अंदर जाएगा, बंडल शीथ में जाएगा, और आपका जो CALVIN CYCLE चलता है वो आपका यहाँ चलता है, C three cycle occur here. Calvin cycle जो आपका CALVIN CYCLE है वो इनमें भी होता है, पर वो बंडल शीथ में चलता है मीजोफिल के बजाय। मीजोफिल में चलना चाहिए था, जैसे मीजोफिल में चलता ही है नॉर्मली, तो यहाँ मीजोफिल में नहीं चलता, वो बंडल शीथ में चलता है। यानी कार्बन का फिक्सेशन एक बार तो बाहर होगा मीजोफिल में, दूसरी बार कार्बन का फिक्सेशन आपका जा करके बंडल शीथ सेल के अंदर होगा, ठीक है ना। तो यहाँ दो तरह की सेल भाग लेगी, mesophyll, bundle sheath cell. Carbon fixation दो बार होगा, एक बार बाहर एक बार बंडल शीथ सेल में होता ही है, वो तो सी थ्री साइकिल में तो होता ही है, रूबिस्को काम करता है जहाँ पर, मतलब जिस साइकिल में रूबिस्को भाग लेता है वो आपका सी थ्री साइकिल ही है, वो आपका यहाँ पर बंडल शीथ में चलता है, ना कि मीजोफिल सेल के क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में चलता है। तो जबकि नॉर्मल प्लांट में आप देखते हैं कि मीजोफिल सेल के जो स्ट्रोमा होता है वहाँ पर ही चलता है, ठीक है। तो एक बार पहले देखते हैं इनके एनाटॉमी के बारे में, फिर हम पढ़ेंगे कि आपकी सी फोर साइकिल क्या होती है। तो यहाँ दिया गया है कि plant that are adapted to dry tropical regions that have the C four pathway mentioned earlier. Though these plant have the C four oxaloacetic acid as the first C O two product fixation product. मतलब इनमें क्या होता है, पहली कार्बन फिक्सेशन प्रोडक्ट, मतलब बाहर से सी ओ टू आएगी तो फिक्स होकर के क्या बनाएगी, ऑक्सैलोएसिटिक एसिड बनाएगी, जो कि चार कार्बन का है। And use they use the C three pathway और the Calvin cycle as the main biosynthetic pathway. मतलब यहाँ कह रहे हैं कि भाई आ, जो ये ये प्लांट होते हैं जिनमें कि चार कार्बन का आपका पहले वो बनता है फिक्सेशन प्रोडक्ट जो होती है चार कार्बन की होती है, मेन जो इनमें वो है CALVIN CYCLE ही है। मतलब इनमें भी क्या है, CALVIN CYCLE चलती है, लेकिन भले ही पहले चार कार्बन का आपका फिक्सेशन के बाद प्रोडक्ट बनता हो। And then in what way they way are they different from C three plant? These are a question that you may re re reasonably ask. And C four plant are special. They have a special type of leaf anatomy. They tolerate high temperature. They show a response to high light intensity. They lack a process called photorespiration. ये बताएंगे हम आपको photorespiration अभी आगे आएगा। इनमें photorespiration नहीं होता, मतलब सी फोर प्लांट में photorespiration नहीं होता, सी थ्री में होता है, ये आप आगे चल के जानेंगे। And have greater productivity of biomass, ज़्यादा मात्रा में ये प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है, मतलब फूड ज़्यादा बनाते हैं as compare to C three.
Let us understand these one by one. ये प्रॉपर्टीज हैं इनकी, एक एक करके समझते हैं। Study vertical section of leaf on one of the C three plant and the other of C four. Do you notice the differences? Yes, we notice the difference. Do both have the same type of mesophyll? Do they have similar cells around the vascular bundle sheath? नहीं, दोनों तरह में, दोनों में आपकी अलग अलग है। मतलब यहाँ की जो मीजोफिल सेल्स होती है इनके क्लोरोप्लास्ट थोड़े अलग होते हैं और नॉर्मल मीजोफिल के क्लोरोप्लास्ट अलग होते हैं थोड़े से, ठीक है। और यहाँ अरेंजमेंट थोड़ा इस तरह का है, वहाँ नॉर्मल प्लांट में इस तरह का अरेंजमेंट नहीं होता। The particularly large cell around the vascular bundle of the C four plant are called bundle sheath cell, and the leaves which have such anatomy are said to have Kranz anatomy. जिनमें particularly large cells vascular bundle के चारों तरफ आपकी मिलती होती हैं, ऐसी आपकी लीव्स जो है वो क्या कहलाती है? क्रेंज एनाटॉमी कहलाती है। And Kranz means wreath and is a reflection of the arrangement of cell. ठीक है, हिमालय सी जो होती है वो आपकी जो कई बार आप मतलब इस तरह का लेकर के जाते हैं किसी सेरेमनी वगैरह से, वहाँ पर उसको रेत कहते हैं। And the bundle sheath cell may be form may form may form several layer. Bundle sheath जो है वो सेवरल लेयर बनाती है, बना सकती है around the vascular bundle. They are characterized by the having a large number of chloroplast. मतलब बंडल शीथ में आपके लार्ज नंबर ऑफ क्लोरोप्लास्ट मिलते हैं, लार्ज नंबर ऑफ क्लोरोप्लास्ट ध्यान रखें। And thick wall impervious to gas exchange. Bundle sheath की जो सेल्स होती है उनमें गैसेस नहीं आ सकती। Thick wall to gases exchange. अब बात सुनो, बंडल शीथ में चलती है C three cycle, C three cycle को कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए। अरे भाई कार्बन डाइऑक्साइड कैसे आएगी जब इसकी वॉल में गैसेस आती ही नहीं है। बंडल शीथ में चलती है यहाँ पर आपकी Calvin cycle. Calvin cycle चल के लिए कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, वो आपकी यहाँ पर आएगी नहीं क्योंकि इसकी वॉल जो है वो गैसेस एक्सचेंज नहीं करती। तो इसलिए उधर से मीजोफिल से आपका कुछ कंपाउंड आपके कन्वर्ट होकर के, मीजोफिल से कुछ कंपाउंड आपके मतलब कन्वर्ट होकर के, मतलब कार्बन को लेकर के इधर आएंगे, आपके मीजोफिल सेल की तरफ आते हैं, सॉरी बंडल शीथ की तरफ आते हैं। लिखा है कि no intercellular space and you may like to cut section of the C four plant, maize और सोरगम। एग्जाम्पल दिए हैं यहाँ पर इन्होंने, मेज और सोरगम में आप इनको देख सकते हैं। To observe the Kranz anatomy and the distribution of mesophyll cell, मतलब आप क्रेंज एनाटॉमी वहाँ देख सकते हैं जो कि आपकी बंडल शीथ सेल ने बनाई होती है, और आप मीजोफिल सेल का डिस्ट्रीब्यूशन भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। यहाँ पर मीजोफिल सेल आपकी जो है वो बंडल शीथ के चारों तरफ एक स्पेशल तरह का अरेंजमेंट बना करके रखती हैं। समझ आई ना? ठीक है। It would be interesting for you collect leaf of diverse species of plant around you and cut vertical sections of the leaf. Observe under the microscope. Look for the bundle sheath around the vascular bundle. In the presence of the bundle sheath would help you identify the C four plant. मतलब आप कह रहे हैं कि भाई लीफ का सेक्शन काट करके देखें, आपको समझ में आएगा कि भाई किस तरह से वहाँ पर जो है अरेंजमेंट होता है बंडल शीथ सेल्स का वेस्कुलर बंडल के चारों तरफ।
तो आज के लिए हम इसमें इतना ही करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम जो है इसका प्रोसेस पढ़ेंगे, सी फोर साइकिल किस तरह से सी थ्री साइकिल से डिफरेंस होती है, डिफरेंट होती है, थोड़ा सा वो समझेंगे। तो लास्ट क्लास मतलब अगली क्लास में आपका ये टॉपिक ख़त्म हो जाएगा। अभी आप इसी को रिवाइज करिए दो तीन बार अच्छे से, ठीक है ना। Thank you.
आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। आगे की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ये घंटी वाला बटन दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you so much.